हेलो, गूद मॉर्णिंग प्रेंट्स तो आज हम चने की दाल के फरे बनाने जा रहे हैं तो फरे, मैंने चने की दाल, उरत की दाल को भीगोया था इसको पीज के, इसमें मसाला एट कर दिया है इधर चावल का अटा लगा दिया है अब इसी के अंदर चनिक की दाल को हम भरेंगे और मसाले में मैंने हरी मिर्ची और धनिया मिर्ची का पाउडर टेस्ट के कॉर्डिंग नमक और थोड़ी से ही इतना मैंने इसमें मिक्स किया है तो फटा फट बना लेते हैं और पता फ्रेंड्स आज मेरा एम जॉन से मैंने नया ट्रैपोर्ट ओर्डर किया है तो बस आज की डेटिंग बता रहा था कि सुबा मॉर्निंग में ही आ जाएगा तो चली मैं आपको दिखाऊंगी तो चब से पहले फट बना लेते हैं और फट परे का ये दाल का खतम हो गया था तो मैंने ये लंबी-लंबी आज से बना ली है अब इदर गैस की तरफ आ गया है और यहां पे मैंने तिल चला दिया है तिल गरम हो गया है और इसमें थोड़ा से मैंने जीरा एट कर दिया है जीरा के साथ थोड़ा सा इसमें भी हींग एट कर दिया है फरो में हींगा टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है अब इसमें हम पानी डालेंगे और पानी को वैल होने के लिए हम रखेंगे तो ठककर ढखेंगे और हटा के देखेंगे कि पानी मेरा वैल हो गया है यह देखिए अब इसमें हम अपने फरो को एट करेंगे तो सबसे पहले इसमें हम नमक डालेंगे अब एक एक फरो को हम इसमें डाल देंगे अब पानी कि आल पानी कि देखूएँ अबड़ in यह देखूँ लिए गचा क्रावशना के लिए दो हमागे तो फटा फट फट फरे बना लेते हैं आज तो मैं बहुत खुश हूँ देखते ही मेरे नया ट्रैपोट कैसा रहेगा क्योंकि मैंने इसको एमोजाउन पर देखके और्डर किया था इसमें काफ एच्छा रिस्पॉंस बता रहे थे तो फट धक के मैंने 10 मिनट तक इसको कुक किया है और देखेंगे फरोग को चेक करेंगे एक बार इसमें कुछ मैंने आटे की भी फरे एट किये हैं क्योंकि आटा मेरा खतम हो गया था चावल का थोड़ा सा इधर वदर लम पलट देंगे ज्यादा नहीं पटेंगे ने तो फरे हमारे टूर भी सकते हैं तो अब फरे मेरी पग्ये हैं अब इनको हम निकाल लेते हैं और इधर कढ़ाई में हमने डाल दिया है इसमें घी अब हम फरो को डालेंगे और इसको भूनेंगे कर दोड़ा हैं तो फाइनली सूबा का नास्ता हमारा बन के तयार हो गया है करमा गरम फरे तो चलिए अब आपको ट्रैपोर्ड दिखाते हैं तो किचिन का काम खतम होने के बाद चलिए इसके अन्वाक्सिन करते हैं यह मैंने ट्रैपोर्ड मंगवाया है जुरिए और चलिए खोड़े और देखते हैं कैसा है करे चलिए फ्रेंडे और देखते मेरा ट्रैपोर्ड है कॉल रचन द्टब होट दुटब करता है इसके लंबाई तो बहुत है देखें इसमें कि इदना बड़ा होता है इसके देखी मैं एक बार इसको यूज कर तो कि मेरा फराब हो गया तो नेक्स बार फिर मैंने यही वाला लिया है और इसके साथ ने देखी पुण नेक्टने वी इसको यूज कर नेकिने उप नादान है कि यहां पर इसको तड़ी के बाद हम इस पे अपना बबाई लगाएंगी आप इसके बबाई लगा की दिखाएंगे आपको तो देखिए स्की लग इतनी है और इधारम लगाएंगे मुबाईल अभी में मुबाईल अनकर केस में दिखा रही हूं आपको कैसे लगाएंगे एक बार फिर देखिए आप और अगर आपको अच्छा लगता है तो आप भी एमजॉन से पर्चेस कर सकते हैं यह देखिए मुझे तो बहुत अच्छा लगा तो देखिए फ्रेंट्स सामने प्रेंट्स पताईएगा कैसा लगा तो चलिए फिर ब्लॉक में अन तक बने रहिएगा तो फ्रेंट्स आप ब्लॉक एंड करते हैं और नेक्स्ट ब्लॉक में आप से फिर्म बिलते हैं तो आप लोग करके बताईएगा कि हमारा रेपोर कैसा लगा और हमारा अस्तुबे का ब्रग पास्ट कैसा लगा तो प्लीज हमारी चैनल को सब्स्क्राइब करना न बूलिए और चितनी भी फ्रेंड्स आमारे चैनल पर नहें आते हैं तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब बेल आइकन और शेयर करना न बूलिए जिसे आगे हमानी कोई भी नोटिफिकेशन आप से पहले मिल सकी तो चली फ्रेंड्स अब नेक्स द्रॉप में आप से मिलते हैं